कि सब्सक्राइब इस इस में 16 कैल इए जब गाएन दीकी इंगे देखिएगा वार्ड देखिेगा इस इन पना में टकाल दीकरश पिंग से इसी तरह से बनाना है पहले चार सलाई निकालने पिंग से फेट डिजाइन बाइट से डालेंगे वाइट री से हम एक एक फिंदा बढाते जाएंगे इस तरह से ये पूरी सलाई इसी तरह से जाएगी इदर मैं चार फिंदे छोड़ूँगी पहले दाय में हम चार फिंदे छोड़ देते हैं एक साथ फे दो दो करके छोड़ते हैं देखिएगा मैंने चार फिंदे छोड़ दिये हैं इदर बिगेर बुने हुए इस पे मैं डिजाइन डालूँगी इस पे दो दो अंटे लगा के इस तरह से पूरी सलाई में इसी तरह से बुण जाओंगी ये देखिएगा यह पूरी सलाई इसी तरह से जाएगी यह देखिएगा एक एक फिंदा इस तरह से हम दस फिंदे बढ़ा लेंगे और इधर से हम दो-दो फिंदे करके अब छोड़ते जाएगे और दो do करें चोड़ते हम वेलिस लायव कोनि दो एक चोड़ते देखता हैं इस पर डिजाइन प्लब रही है यह तीन फिन्दे शीर से बनेंग ऑग। विफ पर आंगे की अदार्गा अध फेर प्रीचे की अदार्गा उस तरह से इसी तरह से हम ये भी पूरी लाइन इसी तरह से निकालेंगे और दो फिंदे हम बिगेर बुने हुए छोड़ देंगे ये बिगेर बुने हुए मैंने फिंदे छोड़ दिये दो दो करके छोड़ेंगे अब ये सीधी-सीधी जाएगी इसी तरह से सलाई इस तरह से सीधी सीधी फिर मैं उन चेंज कर लूँगी उसकी चार उल्टी सलाई निकालने है उल्टा उल्टा बनाना है उधर से भी उल्टा इधर से भी सीधे साइट से भी उल्टा जिस तरह से हमने ये बनाया है और एक-एक फिंदा हम बढ़ाते जाएंगे इदा साइट पर आप यह देखिएगा आप इसे बढ़ाएंगे यह देखिएगा यहां पर बाइट के चार फिंदे हो गए है बेगर चूटे हुए इसी तरह से हम उल्टे उल्टा बनाएंगे उधर से भी उल्टा इधर से भी उल्टा दो सलाई और निकालेंगे इसी तरह से हम छोड़ते छोड़ते जब उपर आजाएंगे तब हम आपको दिखाएंगे यह देखिएगा इतने हमने कम्प्लीट कर लिया ज़िए हाप कली बन के डिजाइन डालके और बिगेर बुने हुए यहां से चूटे हुए हैं फिर इतने फिंदे हमने ऐसे ही रखे हैं आप देखिए क्या एक सलाई में दो सलाई इसी तरह से निकालेंगे साधा साधा फिर अंगली सलाई से मैं इसको घटाऊंगी अगे देखिए यह देखिएगा यहां से मैंने एक फिंदा इस तरह से उठाके और इसमें बिनना है इस तरह से दो ही फिंदे अभी बिनेंगे अंगली सलाई में दो फिर दो फिर से यह वाले बिनेंगे यह देखिएगा यह देखिएगा आप मैं कम कर रही हूँ एक का दो इस तरह से इसी तरह से हमें बनाना है आंगे भी जब हमारे बीच फिंदे बचेंगे तब हम गठाना बंद कर देंगे जितने हमने डाले थे उतने ही बचेंगे बाकी गड़ जाएंगे सारे यह देखिएगा डिजाइन की जगे पर डिजाइन पड़ेगी और यह पर बाला फिंदा मैं इस तरह से कर लूँगी यह देखिएगा इसके जो बैंगनी उन है उसके मैं दोई-दोई करके बिनती हूं तब यह हम चार सलाई निकाल लेती हूं इसके चारू इस पर डिजाइन बनेगी तो हम चारू फिंदे बना लेंगे इस तरह से चारो बनाके इस पर मैं डिजाइन डालता हूं यह देखिएगा यहां से कम होते जाएंगे और बाकी फिंदों पर डिजाइन पड़ती जाएगी नीचे उसी इसाफ से बिनना है जैसे यह बनाया है इसी इसाफ से हम इतनी बनाएंगे दो दो करके यहां से दो दो करके यहां पर चार उपिंदे बनाएंगे यह समझ लीजिएगा अच्छे से यह देखिएगा बनके तयार हो गया है अब मैं सिलने जा रही हूं इस तरह से हम सिल देंगे इसको इस तरह से तरह इसको